नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का SMS Institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। SMS Institute आपके लिए लेकर आया हुआ है प्रश्नोत्तरी से संबंधित एक नया प्रोग्राम, जिसमें हम विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे और उनकी व्याख्या करेंगे। मैं मनोज शर्मा आपके लिए लेकर आया हूं इतिहास से संबंधित प्रश्न, जो कि आपके लिए कोई भी कंपटीशन हो, चाहे आप आरएस दे रहे हैं, चाहे आप फर्स्ट ग्रेड दे रहे हैं, चाहे सेकंड ग्रेड दे रहे हैं, चाहे रीट पटवार, यहां तक कि यदि आप आईएएस का भी एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें भी आपको इस प्रश्नोत्तरी के माध्यम से सहायता मिलने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्नोत्तरी की इस कड़ी में आधुनिक भारत या ये कहें कि इतिहास से संबंधित प्रश्नोत्तरी। चलिए, हमारा पहला प्रश्न है, किस शासक के काल में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन कश्मीर में हुआ? बौद्ध संगीति, देखिए ये प्रश्न जो है, अगर इस प्रश्न की बात करें तो ये प्रश्न प्राचीन भारत से संबंधित है। प्राचीन भारत, और प्राचीन भारत में भी ये प्रश्न जो है बौद्ध संगीति से पूछा गया है और ये पूछा गया है कि किस शासक के काल में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ। पहली चीज बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म के अनुसार अगर हम चर्चा करें तो बौद्ध धर्म कहता है चार आर्य सत्य, दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, और इस दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा को ही कहते हैं मध्यम प्रतिपदा। पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ और पहली बौद्ध संगीति उनकी मृत्यु के बाद आयोजित हुई। अगर हम बात करें तो टोटल चार बौद्ध संगीतियों का आयोजन हुआ है, जिसमें चौथी बौद्ध संगीति जो है वो कनिष्क के काल में आयोजित होती है। कनिष्क कुषाण वंशीय शासक था और कनिष्क का जो टाइम पीरियड है अगर हम देखें तो मोटा मोटा अठहत्तर से लेकर एक सौ पांच ईस्वी। कनिष्क की दो राजधानियां थी और कनिष्क ने बौद्ध धर्म का प्रचार किया और कनिष्क के काल में कश्मीर के कुंडलवन नामक स्थान पर चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था, जिसमें बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया, एक है हीनयान और एक है महायान। हीनयान और महायान बौद्ध धर्म की शाखा है और कनिष्क के काल में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ है कश्मीर के कुंडलवन नामक स्थान पर।
अशोक, अशोक के काल में अगर आप देखेंगे तो तीसरी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था पाटलिपुत्र। तो यहाँ पर आंसर जो है ये है कनिष्क। और कुषाण वंश का संस्थापक अगर भारत में देखें तो एक व्यक्ति है जिसका नाम है कुजुल कडफिसस, और कुजुल कडफिसस के बाद भारत में आया विम कडफिसस, और विम कडफिसस के द्वारा शुद्ध सोने के सिक्कों का प्रचलन कराया गया था। तो हम प्रश्नों के साथ साथ व्याख्या पर विशेष ध्यान दे रहे हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न जो है वो है मौर्य काल से संबंधित। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि मौर्य काल में भूमि कर, भूमि कर यानी कि लैंड रेवेन्यू, भू राजस्व, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी के द्वारा एकत्रित किया जाता था? यानी कि ऑफिसर का नाम आपको बताना है। पहली चीज भू राजस्व। कौटिल्य के पुस्तक अर्थशास्त्र की अगर हम बात करें तो कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र में राजा के सप्तांग सिद्धांत बताए गए और मौर्यकालीन प्रशासन की जानकारी भी हमें कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र में मिलती है। अगर हम मौर्य काल की बात करें तो मौर्य काल का शासन चलाने के लिए दो प्रमुख अधिकारी होते थे। एक अधिकारी जो होता था उसे कहते थे तीर्थ, अधिकारी नहीं अधिकारियों का वर्ग, और एक होता था अध्यक्ष। तो तीर्थ और अध्यक्ष, 18 तीर्थों की संख्या की बात की गई है। You can say like cabinet minister, जो कि राजा को शासन चलाने में सहायता करते थे, जैसे समाहार्ता, जैसे सन्निधा, सन्निधाता, प्रदेष्टा, व्यवहारिक, ये तीर्थ थे। इनको सैलरी मिलती थी और सैलरी जो मिलती थी उसकी एक मुद्रा थी, उस मुद्रा के लिए शब्द का प्रयोग किया गया है पण। पण मौर्यकालीन राजकीय मुद्रा थी और ये पण जो थी ये चांदी की मुद्रा थी। तो मौर्यकालीन अधिकारियों के ग्रुप को कहते थे तीर्थ और एक थे अध्यक्ष। अध्यक्षों की संख्या थी 26, जैसे विविता अध्यक्ष, जैसे अकरा अध्यक्ष, जैसे पोतवा अध्यक्ष और जैसे सीता अध्यक्ष। तो ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर होगा कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत जो कि भूमि कर था, वह कलेक्ट करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? तो वो कहलाता था सीता अध्यक्ष। ध्यान रखिएगा, मैंने बात की आपसे अध्यक्ष, अध्यक्षों की संख्या थी 26। अकराध्यक्ष, तो अगर आप देखें तो ये भी एक प्रकार का अधिकारी था जो कि एक प्रकार से खान से ठीक, तो दूसरा प्रश्न जो था इसका आंसर है हमारा सीता अध्यक्ष। अध्यक्ष एक प्रकार से मौर्यकालीन अधिकारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो है ये आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित है। जैसे प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1924 के अधिवेशन में महात्मा गांधी के द्वारा मात्र एक बार अध्यक्षता की गई। प्रश्न है कि यह अधिवेशन कहाँ हुआ? पहली चीज कांग्रेस। अगर हम बात करें कांग्रेस की तो कांग्रेस का अर्थ है लोगों का समूह, लोगों का समूह। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई और कांग्रेस का पहला अधिवेशन 1885 में बंबई में हुआ। दूसरा अधिवेशन 1886 में हुआ है और वो अधिवेशन हुआ है कलकत्ता में। तो हम बात करें कांग्रेस के पहले अधिवेशन की बात करें तो पहला अधिवेशन हुआ है बंबई में, दूसरा अधिवेशन हुआ है कलकत्ता में, तीसरा अधिवेशन हुआ है मद्रास में और चौथा अधिवेशन हुआ है इलाहाबाद में। कांग्रेस का अर्थ जैसा कि मैंने आपको बताया लोगों का समूह। तो पहला अधिवेशन हुआ बंबई और बंबई में जो ये अधिवेशन हुआ है ये 1885 में हुआ और इसके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन 1886 में हुआ है और 1886 में दूसरा अधिवेशन हुआ है तो दैसे दूसरा, दैसे दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ है। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India, याद रखिएगा, grand old man of India अर्थात भारत के वयोवृद्ध नेता के नाम से भी जाना जाता है। कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन जो है ये 1887 में हुआ है, मद्रास में हुआ है और इसके अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी, कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष। और कांग्रेस का चौथा अधिवेशन जो हुआ वो हुआ है 88 में इलाहाबाद में और इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज यूले। तो चार अधिवेशन आपके सामने हैं। अब सवाल ये है कि गांधी जी, गांधी जी ने अपने पूरे जीवन में केवल एक बार, याद रखिएगा, गांधी जी ने अपने पूरे जीवन में केवल एक बार कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की है और इस अधिवेशन की अध्यक्षता उन्होंने की थी 1924। गांधी जी की अगर हम बात करें तो 2 अक्टूबर 1869 को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर गांधी जी का जन्म होता है। गांधी जी के द्वारा कुछ पुस्तकों की रचना की गई, जैसे हिंद स्वराज, सुनो विद्यार्थियों, गांधी जी ने कुछ समाचार पत्रों का प्रकाशन किया, जैसे इंडियन ओपिनियन, जैसे हरिजन, जैसे यंग इंडिया, और 1 अगस्त 1920 को गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया गया। और आगे चलकर आप देखेंगे कि 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा नामक स्थान पर एक भीड़ के द्वारा 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जला दिया गया। तो ये आंसर जो होगा, इसका आंसर होगा बेलगांव। चलिए अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? गोलमेज सम्मेलन, अंग्रेजी में अगर हम बात करें तो round table conference. Number of conference की अगर हम बात करें तो तीन गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन किया गया। कहां किया गया? तो याद रखिएगा, तीनों गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुए थे इंग्लैंड में। तीनों गोलमेज सम्मेलन में कुल सदस्यों की संख्या थी 246। सिंपल सी बात है, दो का पहाड़ा याद करिए, दो एकम दो, दो दूनी चार और दो तिया छह। फिर अगर हम बात करें तो पहला गोलमेज सम्मेलन जो है वो आयोजित होता है 1930 में, दूसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित होता है 1931 में, और तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो है ये आयोजित हो रहा है 1932 में। हमने कहा तीन गोलमेज सम्मेलन हुए, कहाँ हुए? इंग्लैंड में हुए। टोटल कितने सदस्यों ने हिस्सा लिया? 246। पहले गोलमेज सम्मेलन में कुल सदस्यों की संख्या थी 89, याद रखिएगा नवासी। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कुल सदस्यों की संख्या थी 111, और बाकी जो बच गए वो तीसरे गोलमेज सम्मेलन, यानी कि तीसरे गोलमेज सम्मेलन में कुल सदस्य थे 46। अगली चीज, तीनों गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये भी आपको याद रखने की आवश्यकता है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और कांग्रेस की ओर से केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिया गया। एक्चुअल में हुआ क्या था, गांधी जी के द्वारा एक आंदोलन शुरू किया गया था जिसे कहा गया सविनय अवज्ञा आंदोलन। 12 मार्च 1930 साबरमती आश्रम से गांधी जी पैदल यात्रा शुरू करते हैं नमक बनाने के लिए, और 6 अप्रैल को दांडी में नमक बनाकर नमक कानून तोड़ देते हैं। इधर अंग्रेजी सरकार चाह रही थी कि गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस भी आए। एक्चुअल में गोलमेज सम्मेलन बुलाने का उद्देश्य ये था कि ये जो साइमन कमीशन आया था, याद रखिएगा साइमन कमीशन जिसमें एक भी भारतीय नहीं था, ये जो साइमन कमीशन आया था इस पर विचार विमर्श करने के लिए गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया।
तो कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने हिस्सा लिया। गांधी जी एस एस राजपुताना नामक जहाज के माध्यम से जाते हैं और वहां जाकर गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेते हैं, लेकिन सांप्रदायिकता के आधार पर बातचीत नहीं होती है और गांधी जी वापस लौट आते हैं। और एक बार फिर गांधी जी के द्वारा द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया जाता है। तो आंसर है महात्मा गांधी। तो क्लियर, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न जो है यह है अष्टदिग्गज किस राजा से संबंधित। देखिए, एक डायनेस्टी हुई है जिसे कहते हैं संगम। एक्चुअल में एक विजयनगर साम्राज्य था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का के द्वारा की गई। हरिहर व बुक्का के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी 1336 में। 1336 में दिल्ली सल्तनत का शासक हुआ करता था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक का टाइम पीरियड है 1325 से 1351। मोहम्मद बिन तुगलक के काल में दक्षिण भारत में दो डायनेस्टी सामने दिखाई पड़ती है, एक विजयनगर जिसकी स्थापना 1336 में हरिहर व बुक्का के द्वारा की गई, और एक 1347 में स्थापना होती है बहमनी साम्राज्य की। तो इस विजयनगर में चार वंश आपको देखने को मिलते हैं, देखिएगा। नंबर एक संगम, सुलुव, तुलुव और अरविडु। चार डायनेस्टी है, संगम, सुलुव, तुलुव, अरविडु। और इस तुलुव वंश का एक शासक था जिसका नाम था कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय का अगर टाइम पीरियड अगर आप देखें तो 1509 से 1528 के बीच का है। और इस कृष्णदेव राय ने तेलुगु भाषा को एक प्रकार से संरक्षण प्रदान किया था। आमुक्त माल्यद जैसी पुस्तकों की रचना की गई थी और इसी कृष्णदेव राय के दरबार में अष्टदिग्गज थे, जिसमें तेनाली रामा भी शामिल थे, पेड्डाना भी शामिल थे। अष्टदिग्गज का मतलब है आठ विद्वानों का समूह जो कि मुख्य रूप से तेलुगु भाषा से संबंधित था। तो कृष्णदेव राय इस प्रश्न का आंसर होगा, ये भी आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अगला प्रश्न हम देखते हैं। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो है भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय तीनों प्रेसिडेंसियों का नाम लिखा हुआ है, कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे। तो भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई? देखिए, इसके लिए आपको थोड़ा सा ये पढ़ना पड़ेगा कि एक वुड डिस्पैच आया था, वुड डिस्पैच ये आया था अठारह सौ चौवन में। इस वुड डिस्पैच को कहा गया है शिक्षा का मैग्ना कार्टा। डलहौजी के काल में ये वुड डिस्पैच लाया गया, जिसके मुख्य बिंदु थे, पहला तीन कीवर्ड से याद रखिए, पी का मतलब है प्राइमरी, एस का मतलब है सेकेंडरी और यू का मतलब है विश्वविद्यालय। तो इसमें कहा गया वुड डिस्पैच में कि प्राइमरी स्तर की शिक्षा लोकल लैंग्वेज यानी कि मातृभाषा में दी जाएगी। फिर कहा गया कि माध्यमिक स्तर की शिक्षा मातृभाषा प्लस इंग्लिश में दी जाने की बात की गई और विश्वविद्यालय स्तर की जो शिक्षा है ये जो है ये इंग्लिश में देने की बात कही गई। तो पहला पॉइंट तो प्राथमिक स्तर, दूसरा है माध्यमिक स्तर और तीसरा है विश्वविद्यालय स्तर। अगली चीज कहा गया कि महिला फीमेल एजुकेशन को भी बढ़ावा दिया जाएगा, इसी वुड डिस्पैच में कहा जा रहा है। अगली चीज कही गई कि प्राइवेट सेक्टर को भी तैयार किया जाए कि वो एजुकेशन में आए। और इसी वुड डिस्पैच में कहा गया कि तीनों प्रेसिडेंसियों में, तीन प्रेसिडेंसी कौन-कौन सी है, तो बीबीएम, बॉम्बे, बंगाल और मद्रास, तीनों प्रेसिडेंसियों में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर। और ये तीनों विश्वविद्यालय जो स्थापित किए गए थे ये किए गए थे अठारह सौ सत्तावन। याद रखिएगा, रुड़की में भारत में पहला इंजीनियरिंग कॉलेज स्थापित किया गया था अठारह सौ सैंतालीस में, जिसे थॉमसन कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका आंसर है अठारह सौ सत्तावन। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न जो है उसमें एक शब्द दिया गया है स्वराज। मैं प्रश्न पढ़ता हूं, निम्न में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? देखिए, इसका आंसर है स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती ने नारा दिया वेदों की ओर। 1824 में गुजरात के टंकारा नामक स्थान पर स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म होता है। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था मूल शंकर।
और उनके द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी। आर्य, आर्य का मतलब होता है श्रेष्ठ, अभिजात्य और कुलीन। स्वामी जी का मानना था कि अच्छे से अच्छा विदेशी राज्य बुरे से बुरे स्वदेशी राज्य से भी खराब है। मतलब कुल मिला के वो ही कहना चाह रहे हैं कि स्वराज स्वयं का राज होना चाहिए और हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा होनी चाहिए। उनके द्वारा सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक की रचना की गई, पाखंड खंडनी नामक पुस्तक की रचना की गई, अद्वैतवाद के बारे में उन्होंने चर्चा की है। तो आर्य समाज से संबंधित थे और नारा था स्वामी दयानंद सरस्वती का, वेदों की ओर लौटो। वेद, वेद बना है विद धातु से, जिसका अर्थ होता है ज्ञान। और हमारे चार वेद बताए गए हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऊपर वाले इन तीनों को कहा जाता है त्रयी। आपसे पूछेगा त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है, तो आप बताएंगे अथर्ववेद। और ये अथर्ववेद जो है जादू टोने से संबंधित है। तो स्वामी जी ने नारा दिया, वेदों की ओर लौटो। तो स्वराज की बात करने वाले व्यक्ति थे स्वामी दयानंद सरस्वती और इनका मूल नाम था मूल शंकर। इनका एक संगठन था जिसका नाम था आर्य समाज। आर्य का मतलब होता है श्रेष्ठ, अभिजात्य और कुलीन। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, कौन सा कथन सही है और क्या पहले का दूसरा कथन पूर्ण रूप से व्याख्या कर रहा है कि नहीं। तो पहली चीज, पहला कथन है, 19वीं सदी के सामाजिक धार्मिक आंदोलन के कारण भारत का आधुनिकीकरण हुआ। पहली चीज, 19वीं सदी 1801 से लेकर 1899 तक का जो काल है, इसे हम 19वीं सदी के नाम से जानते हैं। 19वीं सदी में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन हुआ। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के अगर हम कारणों की चर्चा करें तो हमारे यहाँ बुद्धि या ये कहें विचारशील व्यक्तियों का योगदान या बुद्धिजीवी व्यक्तियों का योगदान था। बुद्धिजीवी या विचारशील व्यक्ति से तात्पर्य है ऐसे व्यक्ति जिन्हें प्राचीन भारत की शिक्षा की जानकारी हो और जिन्होंने आधुनिक शिक्षा की भी जानकारी ली। तो आधुनिकीकरण हुआ राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती और विवेकानंद, ये तीन लोग हैं जो कि भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन से संबंधित हैं। तो 19वीं सदी के सामाजिक धार्मिक आंदोलन के कारण भारत का आधुनिकीकरण हुआ। आधुनिकीकरण मतलब ये कहिए कि राजा राम मोहन राय जो थे, जिनका जन्म सत्रह सौ बहत्तर में बंगाल के राधानगर नामक स्थान पर हुआ, वे पाश्चात्य शिक्षा से संबंधित थे, यानी कि पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे। और राजा राम मोहन राय के प्रयासों से ही विलियम बेंटिंक के काल में सती प्रथा निषेध कानून बनाया गया, अर्थात सती प्रथा पर पाबंदी लगा दी गई थी। दूसरा कथन, पहला कथन तो ये हो गया आधुनिकीकरण हो। दूसरा, सामाजिक धार्मिक आंदोलन के मूल में बुद्धिवाद, वैज्ञानिक दृष्टिकोण तथा अन्य ऐसे विचार थे जो आधुनिकता जो आधुनिकता के आधार माने जाते हैं। देखिए, बुद्धिवाद, अब कई बार चर्चा होती है कि क्या भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन को पुनर्जागरण की संज्ञा दी जाए, जबकि पुनर्जागरण तो यूरोप में हुआ। पुनर्जागरण यानी फिर से जागना। वर्ल्ड हिस्ट्री का पहला टॉपिक जो स्टार्ट होता है वो पुनर्जागरण से होता है। तो यहाँ प्रश्न है कि क्या ए की व्याख्या आर कर रहा है, तो बिल्कुल सही बात है, आधुनिकीकरण में बुद्धिवाद, तर्क की कसौटी पर कसो। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि मानो तो जानो, तो ये तो गलत हो गया, ये तो रूढ़िवादी व्याख्या हो गई। तर्क की कसौटी पर कसने के लिए आपको जानो तो मानो का सिद्धांत अपनाना होगा। तो ये जो प्रश्न है इसमें ए और आर दोनों सही है और आर ए की व्याख्या कर रहा है। अब कई बार लगता है कि बोले सर इस तरह के प्रश्न जो एग्जाम में आते हैं वो कॉन्सेप्ट वाले होते हैं और हम कर नहीं पाते, तो उसका क्या करना चाहिए? उसका सिंपल पहले वाले के आगे एक शब्द जोड़कर देखिए, क्योंकि। अगर इस क्योंकि का जवाब इसमें आपको मिल रहा है तो आपका आंसर सही है। तो मैंने कहा ए व आर दोनों सही है और ए की सही व्याख्या है आर. ठीक, चलिए हमारा अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न जो है मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित है। मध्यकालीन भारत के इतिहास में दिल्ली का वह सुल्तान जो दान दक्षिणा के बारे में काफी ध्यान रखता था और इसके लिए एक विभाग दीवान एक खैरात, याद रखिएगा दीवान एक खैरात, की स्थापना की गई। तो वो शासक कौन था जिसने दीवाने खैरात की स्थापना की? देखिए, दिल्ली सल्तनत जब आप पढ़ेंगे तो दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड है 1206 से 1526। और दूसरी चीज, दिल्ली सल्तनत में एक आता है गुलाम वंश, एक है खिलजी वंश, एक है तुगलक वंश, एक है सैयद वंश और एक है लोदी वंश। गुलाम वंश का संस्थापक जो है कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है, 1206 से 1210। गुलाम वंश की अगर बात करें तो जलालुद्दीन खिलजी, और इसी गुलाम वंश का एक शासक आप पढ़ते हैं जिसका नाम है अलाउद्दीन खिलजी, और अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड है बारह सौ छियानवे से 1316। तुगलक वंश, तुगलक वंश गयासुद्दीन तुगलक, फिर मोहम्मद बिन तुगलक, और एक है इसी तुगलक डायनेस्टी में जिसका नाम है फिरोज शाह तुगलक। ये जो फिरोज शाह तुगलक था इसे सल्तनत कालीन अकबर कहते हैं। नहरों का निर्माण कराया, जौनपुर की स्थापना की, और इसी फिरोज शाह तुगलक के काल में एक डिपार्टमेंट बनता है जिसका नाम था दीवाने खैरात। इसने क्या किया, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किए गए कार्यों को पलट दिया। तो विस्तार से हम कभी जब दिल्ली सल्तनत पढ़ेंगे तो फिरोज शाह तुगलक के बारे में आपको जानकारी दूंगा। अभी इसका आंसर है फिरोज शाह तुगलक। अगला और अंतिम प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि कांग्रेस ने पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली को स्वीकार कब किया, अर्थात वह कौन सा वर्ष था जिस वर्ष कांग्रेस ने मुसलमानों को दी जाने वाली पृथक निर्वाचन की सुविधा को स्वीकार कर लिया। देखिए, 1906 ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खां और वकार उल मुश्ताक हुसैन के द्वारा मुस्लिम लीग की स्थापना की। 1909 एक आता है मॉर्ले मिंटो सुधार, या कहें भारत शासन अधिनियम 1909। इसी भारत शासन अधिनियम 1909 के तहत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की सुविधा को लागू किया गया। कांग्रेस हालांकि इस समय यानी 1909 में पृथक निर्वाचन की सुविधा को अस्वीकार करती रही। आगे चलकर कांग्रेस का अधिवेशन होता है 1916 में, और 1916 में जो ये अधिवेशन होता है ये होता है लखनऊ में, और इस लखनऊ अधिवेशन के अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार।
याद रखिएगा, अंबिका चरण मजूमदार। और इन्हीं अंबिका चरण मजूमदार की अध्यक्षता में जो अधिवेशन हुआ, यहाँ कांग्रेस का विभाजन जो था वो भी समाप्त हो गया। विभाजन, विभाजन इन द सेंस 1907 में कांग्रेस का सूरत अधिवेशन हुआ और सूरत अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों में बंट जाती। क्या कहानी थी वो हम बाद में चर्चा करेंगे। और 1916 के अधिवेशन में कांग्रेस के द्वारा मुसलमानों को दी जाने वाली पृथक निर्वाचन की सुविधा को स्वीकार कर लिया जाता है। तो इसका आंसर होगा 1916। तो इतिहास से संबंधित प्रश्नोत्तरी में आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, फिर मिलेंगे हम अगली क्लास में। आशा करता हूं आज की क्लास आपको उपयोगी लगी होगी। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।